Good morning students, मैं सोना करना है, आज हम class 7th का topic ले रहे हैं, आज, science का topic ले रहे हैं, weather, climate and adaptation of animals to climate. हम दिस्कस करेंगे, what is weather, weather क्या होता है, देखे, weather का हम बोलेंगे, जिससे हम दिन बर दिन मुसम चेंज होता है, आज अगर सुबा अच्छी धूप निकली होती है, तो दिन में एक गम से बार शुरू रहती है, और रात को एक गम से आस्मान फिर साफ हो जाता है, उसे कहेंग अच्छा मुसम के तो दूसरी तेज गर्मी रहते है, उसे हम कहेंगे, weather, पमनर नहीं रहता है, weather influences our lives in different ways, weather जो है हमारी जिन्दिती को हाल अगर तरह से असर डालता है, during summer we switch off on fans to keep ourselves cool, we use light colored clothes in order to reflect the heat, घर्मी में हम क्या करते हैं, जैसे हम रूम में जाते हैं, गर्मी लगते हम ताकि हमें ठंडी हवा चले, और हम light color के clothes पहनते हैं, कि जो color होते है, color पे heat जो है reflect करती है, अगर हम dark color के कपड़े पहनेंगे, जैसे ब्लैक हो गया, तो इस पेगा घर्मी जादा लगती है, जैसे हम light color के कपड़े पहनेंगे, जैसे कि pink हो गया, white हो गया, yellow हो गया, इनमें हो गया, इनमें heat नहीं लगती है, घर्मी नहीं लगती है, इसलि हम गर्मी में जायते हैं, हम light color के कपड़े पहना पसंद रखते हैं, during winter, ये तो हो कि summer की बात, during winter, we use dark colored clothes, and wrap ourselves in warm clothes to protect us from cold environment, और इसके, विंटर में क्या करते हैं, dark color के कपड़े पहनते हैं, मोटे कपड़े पह और अपने आप, अपने आपको इस तरह से wrap करते हैं, अपने आपसे कपड़ों को इस तरह ढख लेते हैं, कि हमें ठंड ना लगते हैं, room heaters का use करते हैं हम लोग, ठीके, ये वा winter में, लेखे, चेंज होगा है, मुसम, summer था summer में हमने अलग चीज़े करते हैं, हम लोग fan चला ठीक है, इसे against, आप similarly ले लो, आप बारिश के मुसम करते हैं, एक तो हम चाता लेते हैं, या rain coat कहनेते हैं, as it may, rainy and a dime, rain and a dime, इस तरह बारिश हो सकती है, सुभा अगर मुसम साफ होता है, तो दिन में करता है, बारिश मजाती है, तो इसके हम क्या करते हैं, umbrella साथ में रखते है, या हफते हफते, change होता है, it is a complex phenomenon that may vary over vary, short periods of time, ये कम टाइम के लिए होता है, change होता है, अगर बारिश रहेगी, तो कम टाइम के लिए बारिश रहेगी, अगर धूप रहती है, तो कम बार अब अबारिश रहती है, change होता है, थोड़ देर धूप हो जाएगी, थोड़ द our daily activities are planned according to the weather, predicted for a particular day, हम क्या करते हैं, हमें कहीं जाना होता है, बाहर निकलना होता है, या फसल वगरा लगानी होता है, तो हम क्या करते हैं, पहले weather देख लेते हैं, कि weather कैसा है आज का, कहीं बारिश तो नहीं है, अगर बारिश होते हैं, तो हम जो काम हमें करने होते हैं, हम पोस्पोन करते हैं, जो मैं daily activity होती हैं, depend करते हैं, weather यह उपर, the daily report of weather is provided on television, radio and even in newspaper, आज को तो phones वगरा में होती है, वे weather की आप app download कर लीजी, आपको daily का weather कर अचे जाता है, वैसे पता जाता है, television उपताते है, radio बिनाते हैं, और news को बिनाते हैं, कि आज का weather कैसा रहेगा, कि यह तो रहा weather के बार, कि कैसे जो weather है, हमारी life को effect करता है, ठीक है बच्चों, तो प्लीज आपस को धियान से पढ़ लीजेगा, thank you